हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग का मैच नंबर 22, जो कि यहाँ से खेला जाएगा जोहानसबर्ग वर्सेस डरबन के बीच में। और बताता चलूँ आज के दिन का ये दूसरा मुकाबला खेला जाएगा, मतलब डबल हीडर मुकाबला होगा। एक और मुकाबला खेला जाएगा शाम को साढ़े पाँच बजे, उसकी वीडियो मैंने पब्लिक कर दी है। और बताता चलूँ जनवरी में साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग का ये आखिरी मुकाबला खेला जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट मुकाबला आप लोगों से सेकेंड फरवरी को देखने को मिलेगा। मतलब कह सकते हो लगभग सप्ताह दस दिन का ब्रेक के बाद अब मुकाबला होने वाला है। तो लास्ट ये मुकाबला रहने वाला है जनवरी का। तो उम्मीद यही रहेगी कि आप लोगों की भी अच्छी विनिंग हो और वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी हो। तो चलिए वीडियो को हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं। बताता चलो, देखो telegram का चैनल है, अगर आप लोग यहाँ पर नहीं हो तो आ सकते हो, जिसका लिंक मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर लिंक वर्क ना करे तो फिर आप क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना लिख कर आ सकते हो। बाकी देखो सेम इतना ही लिखना है, बाकी स्कैनर है, आप लोग स्कैन करके भी आ सकते हो। बाकी सही जगह पे आना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है। तो उसके लिए आप लोग चार नवंबर छः जून का मैसेज यहाँ पे पिंड मैसेज एक बार जरूर चेक कर लेना, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप लोग आ जाओगे। चलो दोस्तों यहाँ से वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से चलिए बताता चलूँ आप लोगों को, नौ बजे रात को आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार चौबीस जनवरी मतलब आज ही के दिन खेलने को देखने को मिल जाएगा, जो कि दी वार्डलेस स्टेडियम जोहानसबर्ग के ग्राउंड पे खेला जाएगा। और लगभग यहाँ पे सात दस दिन बाद मुकाबले हो रहे हैं। टी ट्वेंटी डोमेस्टिक चालीस यहाँ पे खेले गए हैं, जिसमें से फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने तेईस, चेज करने वाली टीम ने सत्रह मुकाबले को वन किया। थोड़ा सा यहाँ पे फर्स्ट बैट करने वाली टीम को एडवांटेज मिल सकता है। हाईएस्ट स्कोर जोजी स्टार्स का है, दो सौ उनतालीस रन तीन विकेट के नुकसान पे। उससे पहले यहाँ पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर देख लो आप, एक सौ पचास एक सौ साठ मान सकते हो। बाकी लोएस्ट स्कोर लायंस का एक सौ दो रन बना के पूरी टीम ऑल आउट हो गई थी। ये लोकल टीम है जो कि साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग होता है, वहां का ये रिकॉर्ड है, ठीक है। स्कोरिंग पैटर्न देखिएगा तो एक सौ पचास के अंदर पंद्रह बार बनी है, एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में दस बार बनी है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में छह बार, बाकी एक सौ नब्बे से ज्यादा नौ बार स्कोरिंग हुई है। ओवरऑल जो कि सबसे ज्यादा बार स्कोरिंग हुई है वो तो एक सौ पचास के अंदर हुई है, लेकिन एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ साठ है। तो कहीं ना कहीं हम लोग देखो जो टीम फर्स्ट बैट करेगी एक सौ पचास से लेकर एक सौ साठ के समथिंग मान के चल सकते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे जो लोग नए होंगे सब्सक्राइब कर लेना, सत्तर प्लस लाइक के में होप आप लोग करवा दोगे। देखो डरबन की तरफ से क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ, तो काइल मेयर्स के साथ मैथ्यू ब्रिकेट्स आप लोगों को ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे, जहां पे मेयर्स पिछले तीन मुकाबले से फ्लॉप हैं। उससे पहले स्टार्टिंग के तीन मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, लेकिन पिछला तीन मुकाबला ईमानदारी के साथ बता रहा हूं ये फ्लॉप है। ग्यारह के स्कोर किए थे, बॉलिंग से विकेट नहीं मिला था। मैथ्यू ब्रिकेट्स आए थे, चेंज हुआ था, पहला मुकाबला खेले थे, बैटिंग नहीं मिला था। दूसरे मुकाबले में ये ओपनिंग किए थे, तीन का स्कोर किए थे। बाकी वियान मल्डर वन डाउन खेलते हुए उनतीस का स्कोर किए थे, बॉलिंग से विकेट नहीं निकाल पाए थे। अब क्विंटन डिकॉक पांच नंबर पे चले गए थे, हेनरिच क्लासन भी इनसे ऊपर आए थे जो कि एक ही रन का मात्र स्कोर कर पाए थे। और मुझको समझ नहीं आ रहा भाई डिकॉक को इतना नीचे खिलाने का क्या सेंस बनता है। खैर खाता भी नहीं खुल पाया तो आप परफॉर्मेंस भी नहीं दे पाएंगे उतना नीचे अगर वो खेलेंगे तो। और ये खुद कैप्टन है भाई, अब पूछना इनको क्या है, ये खुद से ऊपर आए खेलने।
जेसन होल्डर बॉलिंग से विकेट नहीं निकाल पाए थे, बैटिंग से कुछ खासा नहीं किए थे। ड्वाइन पिटोरियस को एक विकेट मिला था। बाकी पिछले मुकाबले में कीमो पाउल को भी खेलने का मौका मिला था, जहां पे सात का स्कोर इन्होंने किया था। अकेला धनंजय आए थे, इनको कोई विकेट नहीं मिला था। प्रिलियान सुब्रमण्यम आए थे, इनको भी कोई विकेट नहीं मिला था। मतलब पिछले दो मुकाबले से इनको कोई विकेट नहीं मिल रहा है, ये खेल रहे हैं, कंटिन्यूसली खेल रहे हैं। स्टार्टिंग के चार मुकाबले में परफॉर्मेंस अच्छा था। केशव महाराज को भी कोई विकेट नहीं मिला था। चेंजेस हुआ था इनके तरफ से, हार्डस विजोन बाहर गए थे, रीस टोपली बाहर गए थे और यहाँ से जोंकर बाहर गए थे। ठीक है, आप लोग देख लेना। बॉलर्स जो कि ओपनिंग डेथ में बॉलिंग करते हैं, काइल मेयर्स के साथ अकेला धनंजय, केशव महाराज को मान सकते हो, डेथ में होल्डर पिटोरियस को मान सकते हो। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट देखने को मिल रही होगी, प्लीज आप लोग स्क्रीनशॉट ना खुद खुद भी आप लोग इसको अच्छे से समझ सकते हो स्क्रीनशॉट लोगे तो। बाकी जहां तक मुझको लगता है मैं बताने की कोशिश करूंगा। और पिछले मुकाबले के अकॉर्डिंग केशव महाराज को मान सकते हो, अकेला धनंजय का नाम मान सकते हो, सुब्रमण्यम का मान के नाम चल सकते हो। उसके बाद ज़्यादा कोई फिक्स नहीं रहता है, कभी पिटोरियस फेंकते हैं कभी नहीं फेंकते, होल्डर के भी ओवर कट जाता है, वियान मल्डर के भी ओवर कटते रहते हैं, तो आप लोग देख लेना। जोहानसबर्ग की बात करते हैं, क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन रहने वाली विथ रिसेंट स्कोर कार्ड के साथ। रीजा हेनरिक्स के साथ Faf fantastic fabulous du Plessis opening करते हुए दिख जाएंगे, जहां पे रीजा हेनरिक्स पिछले दो मुकाबले से कुछ खासा नहीं कर पाए हैं और बॉलिंग भी नहीं कर रहे हैं। उससे पहले कभी कदार पार्ट टाइम कर दे रहे थे। खैर पिछले मुकाबले में छह का एज अ बैट्समैन स्कोर किए हैं। वहीं फैफ डुप्लेसिस पिछले तीन मुकाबले से इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया, पिछले मुकाबले में भी सैंतीस का स्कोर करके आ रहे हैं। इनके तरफ से भी चेंज हुआ था, नील ब्रांड आए थे अंदर, सोलह का स्कोर किया था, बॉलिंग से विकेट नहीं मिला था, रिकॉर्ड अभी हम लोग देख लिया जाएगा। लियूस डू पॉली सैंतालीस का स्कोर इन्होंने किया था, लेकिन बहुत ही स्लो ये खेले थे। सिबुलुनिका मखानिया का बात करते हैं, नाम देख सकते हो बहुत ही टफ है। दो मुकाबले खेले, कुछ खासा प्रभावित नहीं कर पाए, चार एक का स्कोर किए थे। डिवोन फेरेरा पिछला मतलब पहला मुकाबला छोड़ दिया जाना तो उसके बाद तो ये बंदा बिल्कुल ही फ्लॉप है, मात्र चार का पिछले में स्कोर किए थे और बॉलिंग कर नहीं रहे हैं। रोमारियो शेफर्ड एक रनों का स्कोर ये किए थे और बैटिंग से कुछ खासा नहीं कर पाए थे और इनकी टीम यार सौ रन भी नहीं बना पाई थी पिछले मुकाबले में। अलजारी जोसेफ को कोई विकेट नहीं मिला था, गिराड कोटजे को चार विकेट मिला था, उसके बाद आर्गोन फसांगो ने चार विकेट निकाला था, बाकी महेश थीशना को कोई विकेट नहीं मिला था। और तो देखो इनके तरफ से ना कोटेज और फसांगो एक अच्छे बॉलर हैं, वैसे अलजारी जोसेफ भी अच्छे हैं लेकिन फॉर्म वाइज थोड़ा सा दिक्कत में जा रहे हैं। तो यहाँ पे आप लोग रोमारियो शेफर्ड एक अच्छे मतलब मान के नाम चल सकते हो, क्योंकि कुछ गिने चुने ही खिलाड़ी दिख रहे हैं जो कि हम लोगों को अपनी टीम में पिक करना है। ओपनिंग डेथ बॉलर तो अलजारी जोसेफ, महेश थीक्सना को मान सकते हो, पिछले मुकाबले का अकॉर्डिंग इनके टीम में भी चेंज हुआ था। डेथ में अलजारी जोसेफ, गिराड कोटेज को मान सकते हो, बर्गर बाहर गए थे, लुइस ग्रोगरी बाहर गए थे, काइल वर्ने बाहर गए थे, आप लोग देख लेना। बॉलिंग इन्फॉर्मेशन इनके तरफ से तो और भी लंबी चौड़ी लिस्ट है, तो स्क्रीनशॉट लेते रहना, समझ लेना आप लोग खुद भी। देखो जहां तक लगता है मुझको महक सीसना, ग्राड कोटेज, आर्गोन फिशांगो, अलजारी जोसेफ ठीक ठाक ओवर फेंक सकते हैं, बाकी रोमारियो शेफर्ड ओवर वगैरह थोड़ा सा कट उठ सकता है, तो यहाँ से आप लोगों को कभी कदार रीजा हेनरिक्स भी ओवर करते हुए दिख जाते हैं। बाकी नील बरांड पिछले मुकाबले में एक ओवर की बॉलिंग किए थे।
बात करते हैं इस वेन्यू पे जब दोनों टीम के खिलाड़ी खेलते हैं तो क्या कुछ खिलाड़ी करते हैं। तो डरबन सुपर जायंट की तरफ से एम ब्रिकेट दो मुकाबले सतहत्तर रन सतहत्तर का एवरेज है, नॉट आउट गए होंगे, एवरेज बढ़ा है इसी वजह से। क्विंटन डिकॉक तैंतालीस का एवरेज है, नौ मुकाबले तीन सौ नब्बे रन, एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, लेकिन ओपन आए या फिर वन डाउन आए, उसके नीचे जाएंगे तो फिर ये वेस्ट होने वाले हैं। पी सुब्रमण्यम तीन मुकाबले तैंतीस रन तैंतीस का एवरेज, जोंकर दो मुकाबले चौवन सत्ताईस का एवरेज, पिटोरियस सत्रह मुकाबले एक सौ अंठानवे पच्चीस का एवरेज। बॉलिंग से हार्डस विजॉन सत्रह में तेईस विकेट, पिटोरियस सत्रह में चौदह विकेट डाला, जूनियर डाला तीन में सात विकेट खेल नहीं रहे लेकिन मल्डर सात में पाँच, पी सुब्रमण्यम तीन में तीन। और यहाँ जोहानसबर्ग सुपर किंग की तरफ से देखा जाए तो जाने मन मलान खेल नहीं रहे लेकिन बयासी का एवरेज है, तो अगर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। हेनरिक्स इकतालीस का एवरेज है, सत्रह मुकाबले पाँच सौ उनासी रन। एस मखाया चार मुकाबले उनासी उनतालीस का एवरेज है, डुप्लेसिस तीन मुकाबले एक सौ छः रन पैंतीस का एवरेज है, वर्ने चार मुकाबले साठ तीस का एवरेज है। बॉलिंग से फिसांगो इक्कीस मुकाबले अट्ठाईस विकेट, रिकॉर्ड अच्छा है। सिबाटो आठ में सात, लिजार्ड विलियम छः में पाँच, रोमारियो शेफर्ड एक में दो, जोसफ एक में दो, बर्गर एक में दो और कोटेज दो में एक। बाकी देखो डरबन सुपर जायंट्स के ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का रिकॉर्ड है। ब्रिकेट्स का रिकॉर्ड देख लो, तैंतालीस मुकाबले नौ सौ छिहत्तर, बैटिंग से छब्बीस का एवरेज है, राइट हैंड बैटिंग करते हैं। जूनियर डाला अगर खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, एक सौ छह मैच में एक सौ ग्यारह विकेट इनके नाम है। और जितने भी खिलाड़ी हैं सबका यहाँ से उनके ओवरऑल पूरे करियर का डाटा वगैरह यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हो। बाकी आप लोग देखना चाहो देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना। जोहानसबर्ग के भी इनके ओवरऑल सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड है। अकीला धनंजय एक सौ दस मुकाबले एक सौ सत्ताईस विकेट, आरओबी मतलब कि right arm off break bowling करते हैं। हैरी ब्रुक यार अवेलेबल नहीं है, नहीं तो खिलाड़ी बहुत अच्छे हैं, ये फॉर्म भी बहुत अच्छा है, तो अगर आते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी अभी इनके बारे में कोई न्यूज़ है नहीं, तो आप लोग जितने खिलाड़ी हैं यहाँ से आप लोग चाहो तो देख सकते हो। बाकी dream11 पे चल के हम लोग आगे की बात डिस्कस करते हैं। दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन, उससे पहले प्लीज वीडियो को फुल वॉच करके आना। बाकी सत्तर प्लस लाइक क्या मैं उम्मीद करता हूं आप लोग करवा दोगे। तो विकेट कीपर में देखो क्विंटन डिकॉक के साथ जा रहा हूं। फरेरा पहला मुकाबला छोड़ दिया जाए तो बिल्कुल ही पिछले पांच मुकाबले से फ्लॉप है, टीम में जगह नहीं बना पा रहे हैं। आप लोग चाहो तो जीएल वगैरह में देख सकते हो। बैटिंग से फैफ डुप्लेसिस, काइल मेयर्स और हेनरिच क्लासन मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। पोली ने पिछले मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था लेकिन ये जगह नहीं बना पा रहे हैं। और तीन ही बैट्समैन मुझको ये सही लग रहे हैं। आप लोग ग्रैंड लीग में रीजा हेनरिक्स को ट्राई कर सकते हो, बाकी ऑप्शन दे दूंगा, आप चाहो तो किस प्रकार कर सकते हो। तो ऑलराउंडर से Romario Shepherd, Wiaan Mulder, Dwaine Pretorius, ये तीनों एक अच्छे खिलाड़ी लग रहे हैं, स्पेशली रोमारियो शेफर्ड और मल्डर, ठीक है। पिटोरियस के ओवर कभी कभार कट जाते हैं, होल्डर के भी ओवर कट जाते हैं, तो इस वजह से मैंने नहीं लिया है। बाकी आप चाहो तो ले सकते हो। अब देखो नीचे से ना मैंने एन ब्रांड को अपनी टीम में लिया। मान लो अगर वन डाउन खेल रहे हैं और एक से दो ओवर ये दे देते हैं तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी लग रहे हैं मुझको, तो इस वजह से लिया हूं मैं। बाकी ब्रांड को आप ड्रॉप करके रीजा हेनरिक्स को ले सकते हो, कुछ पार्ट टाइम बॉलिंग दे सकते हैं।
और यहाँ पे देख सकते हो जानेमन मलान का रिकॉर्ड अच्छा है, तो अगर ये खेल लेते हैं तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए और ब्रांड खेले थे तो ये टीम में जगह बना ले रहे हैं। बॉलिंग से देखो फिसांगो, जोसेफ और कोटेज को मैंने टीम में ट्राई किया है। ऑप्शन की बात की जाए तो पी सुब्रमण्यम का ऑप्शन है, रीस टॉपली खेलेंगे तो एक मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं। और महेश तीक्षणा सेकंड बॉल में ट्राई कर सकते हो, सेम अकेला धनंजय को भी सेकंड बॉल में ट्राई करके चल सकते हो। फिलहाल के लिए कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहां पे देखो कैप्टनसी मैंने फैफ डुप्लेसिस को दी हुई है, वीसी के तौर पे मैं काइल मेयर्स के साथ जा रहा हूँ। फैफ डुप्लेसिस एक टेक्निकल स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है, एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, इस वजह से कप्तान है मेरी टीम के, वाइस कप्तान यहाँ पे काइल मेयर्स है। ओपनिंग के साथ एक से दो ओवर कर सकते हैं। और यहाँ पे ऑप्शन है क्विंटन डिकॉक का, लेकिन थोड़ा सा बैटिंग पोजीशन इनका कभी लोअर डाउन हो जाता है, तो इस वजह से कुछ अभी नहीं बनाया हूँ। बाकी आफ्टर टॉस देखा जाएगा क्या कुछ बैटिंग क्रम रहता है, उसके बाद हो सकता है मैं इनको भी कुछ ना कुछ ट्राई कर लूँ। बाकी आफ्टर टॉस क्या कुछ टीम बनती है आप लोग telegram पर रहना, मालूम चल जाएगा, मैंने बता दिया किस प्रकार आना है। बाकी देखो यहाँ पे पिछला मुकाबला वुमेन्स का मुकाबला तो और अच्छा जाता है, अब मालूम है आप लोगों को कुछ दिन में women's T twenty world cup start होने वाला है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो पिछला साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का मुकाबला क्लीन स्वीप हुआ था और यूएई टी ट्वेंटी भी आप लोगों को कंटिन्यूसली चैनल पे कवर होती है, तो जो लोग अगर आना चाहे तो आ सकते हैं। वीडियो के कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन को चेक कर लेना आप लोग, क्रिक टू फाइव एट जीरो इतना भी लिख करके सर्च करके आ सकते हो। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।